हेलो बच्चों, कोविड 19 की वजह से ट्वेल्थ के एग्जाम कैंसिल हो चुके हैं और अब सभी बच्चे प्रमोट हो गए हैं। लेकिन एक जनरल क्वेरीज बच्चों की आ रही है और वो क्वेरी ये है कि सर अब हम आ, क्या करें, क्या नीट और जेई की तैयारी 2021 के लिए करें या हम ईयर लॉन्ग कोर्स ज्वाइन करें 2022 के लिए। बहुत सारे institute short term course, crash course, capsule course, इस तरह के कोर्स आ, करवा भी रहे हैं, क्या इनको ज्वाइन कर लेना चाहिए? बच्चों इस बारे में बिल्कुल मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट एडवाइस देने जा रहा हूं और वो एडवाइस ये है कि अगर आपने ट्वेल्थ में जो पढ़ाई है वो नीट लेवल या जेई लेवल की ही की है ट्वेल्थ के साथ साथ, तब तो आपको ये जो शॉर्ट टर्म कोर्स हैं एक तरह से रिवीजन के लिए होते हैं और रिवीजन आपका हो जाएगा, इसमें आपको बहुत अच्छा एडवांटेज होगा, पक्की बात है, ठीक है। लेकिन इस समय आपको बहुत सारी थ्योरी पढ़ने की बजाय नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ही करनी चाहिए, ठीक है। जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सको उतने क्वेश्चंस सॉल्व करो। फिर से कोई दो महीने के लिए छोटा छोटा सुपरफिशियल आपको फॉर्मूले पढ़ा रहा हो या थोड़े से कॉन्सेप्ट बता दे, दो तीन क्वेश्चंस करा दे, इससे फायदा होने वाला नहीं है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस यानी अगर आप सिक्सटी डेज का कोर्स ज्वाइन कर रहे हो तो लगभग दो से minimum two thousand, maximum three thousand, two thousand to three thousand questions आप फिजिक्स के इस समय प्रैक्टिस कर लें इन दो महीने में। लेकिन अगर एग्जाम मान लीजिए पोस्टपोन होता है, एक या दो महीने पोस्टपोन होता है, तो फिर आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है, इतने सॉल्व करने पड़ेंगे तब जाके हम सिलेक्शन की उम्मीद कर सकते हैं। थोड़े थोड़े कॉन्सेप्ट समझ लें और थोड़े थोड़ा दो चार दस न्यूमेरिकल्स करते चलें, इससे सिलेक्शन होने वाला नहीं है। तो ऐसे बच्चे जिन्होंने नीट लेवल की तैयारी ट्वेल्थ में ही की है, जेई लेवल की तैयारी ट्वेल्थ में ही की है, उनका इलेवेंथ और ट्वेल्थ नीट और जेई लेवल पर बिल्कुल तैयार था, बस वो अभी जो ट्वेल्थ के एग्जाम के कारण वो उसमें इन्वॉल्व हो गए थे, अब चूंकि ट्वेल्थ का एग्जाम कैंसिल हो गया है तो वो ये रिवीजन कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, उनको बहुत बहुत एडवांटेज होगा। कंडीशन यही है कि वहां पर जहां भी आप ज्वाइन करें नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा से ज्यादा करवाए जाएं, ना कि फिर से थ्योरी पढ़ाई जाए। नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा से ज्यादा, मैं इसी पर आ, आपको एडवाइस दे रहा हूं कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस इस समय ज्यादा से ज्यादा करने की आवश्यकता है। दूसरा, वो बच्चे जिन्होंने ट्वेल्थ में पढ़ाई ट्वेल्थ में पास होने के लिए ही की थी, उन्होंने केवल एकेडमिक लेवल पर ही तैयारी की थी, इसके पहले इलेवेंथ बहुत बहुत कम पढ़ा था या इलेवेंथ ना के बराबर पढ़ा था, केवल ट्वेल्थ में ही थोड़ी बहुत पढ़ाई की थी, उनके लिए बच्चों ये जो शॉर्ट टर्म कोर्स हैं, क्रैश कोर्स हैं, कैप्सूल कोर्स हैं, इन सबसे कोई लाभ होने वाला नहीं है। आपका टोटल समय बेकार जाएगा। और अगर आप इनमें इन्वॉल्व हो गए, गलती से अगर ये ज्वाइन कर लिए कैप्सूल कोर्स या जो है क्रैश कोर्स, और ये अगर आपने इलेवेंथ नहीं पढ़ा ढंग से और ट्वेल्थ भी केवल सुपरफिशियल पढ़ा है, केवल एग्जाम आ, को पास करने की दृष्टि से ही पढ़ा है, तो इन कोर्स से लाभ होने वाला नहीं है। क्योंकि इसमें अगर वो थोड़ी थोड़ी थ्योरी पढ़ाए कोई टीचर, थोड़े थोड़े न्यूमेरिकल्स करा दे, ठीक है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा नहीं कराए, अगर वो नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा कराएगा तो आपके समझ नहीं आएंगे, क्योंकि आपने ट्वेल्थ ढंग से पढ़ा नहीं है, इलेवेंथ पढ़ा नहीं था बिल्कुल, तो आपको ये शॉर्ट टर्म कोर्स से फायदा होने वाला नहीं है। आपको ईयर लॉन्ग कोर्स ही ज्वाइन करना चाहिए और वो 2022 को टारगेट रखते हुए आपको ये कोर्स ज्वाइन करना चाहिए, जिसमें सिस्टमेटिक वे में इलेवेंथ और ट्वेल्थ की कॉम्पिटिटिव लेवल की तैयारी बिल्कुल जैसा रेगुलर बैच होता है उसी तरह से धीरे धीरे आपका लेवल बढ़ाया जाए, प्रैक्टिस कढ़ाई कराई जाए, फिर सिलेबस हो जाए तो उसका रिवीजन करवाया जाए, इस तरह की आपको पढ़ाई कराई जाए। वो 2022 का टारगेट रखते हुए आप कर सकते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो दो तरह के कोर्स हो गए, एक वो जिन्होंने ट्वेल्थ की पढ़ाई बहुत अच्छी की थी, नीट लेवल पर की थी, जेई लेवल पर की थी और इलेवेंथ उन्होंने बहुत अच्छा कर रखा था, उनके लिए तो ये अच्छा है crash course, number of questions की प्रैक्टिस करो, इलेवेंथ आप रिवाइज कर लो और आप सिलेक्शन की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। लेकिन जिसने इलेवेंथ पढ़ाई नहीं है और ट्वेल्थ केवल एकेडमिक लेवल पर पढ़ा है, वो तो समय वेस्ट करेगा, उसको ये कोर्स वोर्स के चक्कर में पढ़ने की जरूरत नहीं है। शॉर्ट टर्म कोर्स के उसको ईयर लॉन्ग कोर्स आपको ज्वाइन करना चाहिए। हाँ, आप ये कर सकते हैं, जैसे हमारे यहाँ पर होता है, हमारे इंस्टीट्यूट में हम लोग क्या करते हैं कि अभी से ही हम ईयर लॉन्ग कोर्स हर वर्ष स्टार्ट करते हैं। तो इस बार भी जैसे ही ट्वेल्थ के एग्जाम खत्म हो जाते थे उसके बाद ईयर लॉन्ग कोर्स स्टार्ट हो जाते थे। तो अब सभी बच्चे प्रमोट हो गए हैं तो रिजल्ट भी समझ लो आ ही गया है, ठीक है ना। तो हम ये रिजल्ट का वेट भी नहीं कर सकते, सभी बच्चे पास हैं। तो बच्चे अब आप ईयर लॉन्ग कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं जिन्होंने इलेवेंथ और ट्वेल्थ अच्छा नहीं पढ़ा था लेकिन नीट और जेई की तैयारी करना चाहते हैं। तो ईयर लॉन्ग कोर्स में हम क्या करेंगे, बिल्कुल बेसिक लेवल से आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो नीट और जेई लेवल की क्लासेस हैं वो दी जाएंगी। हाँ, अब इसमें बीच में बच्चों को लग सकता है सर हम 2021 का भी फॉर्म भर दें, बिल्कुल भरो, है ना, वो हम भरवाते हैं सबको, वो भरेंगे आप। और साथ साथ इस ईयर लॉन्ग कोर्स के साथ साथ आपको अलाउ कर देंगे उस बैच में भी जो कि शॉर्ट टर्म कोर्स या क्रैश कोर्स या कैप्सूल कोर्स चल रहा है। उससे विशेष लाभ अगर आप केवल उसी को ज्वाइन करेंगे तो नहीं होगा, लेकिन अगर आप लेकिन अगर आप ईयर लॉन्ग कोर्स के साथ उसको ज्वाइन कर लेते हैं तो ईयर लॉन्ग कोर्स में हमारा सिस्टमेटिक वे में चल रहा है, वो नुकसान भी नहीं होगा, ठीक है। और इधर हमने फास्ट कोर्स कर लिया, अगर हमें लगता है कि हमारा फास्ट कोर्स से हमें काफ़ी लाभ हो रहा है तो 2021 में अगर ईश्वर की कृपा बन गई आपके ऊपर तो थोड़ी मेहनत रंग ले आई तो आपका 2021 में ही सिलेक्शन हो जाएगा। और लेकिन अगर मान लीजिए कुछ कमी पेशी रह गई, कुछ मार्क्स रह गए, तो फिर आप इधर ईयर लॉन्ग कोर्स कर ही रहे हैं, सिस्टमेटिक वे में पढ़ ही रहे हैं, तो वो नुकसान नहीं होगा बच्चों, वो लॉस नहीं होगा उतने टाइम ड्यूरेशन का, क्योंकि अगर आप ईयर लॉन्ग कोर्स नीट या जेई के एग्जाम बाद ज्वाइन करेंगे तो आपके 2022 के एग्जाम में समय बहुत बहुत कम मिलेगा। जैसा कि पिछले वर्ष यानी इस वर्ष बहुत सारे बच्चों का नुकसान हुआ। नुकसान ये हुआ कि कई बच्चे नीट का एग्जाम, जैसे आपने इस बार देखा सितंबर में हुआ था, बहुत सारे बच्चे सितंबर के बाद नीट का एग्जाम देने के बाद रेगुलर बैच को ज्वाइन किए, जबकि हमारे यहाँ बैच जुलाई में ही स्टार्ट हो गया था। तो जो बच्चे जुलाई में ही, जून और जुलाई में ही आ गए थे, उनका सिलेबस इस समय लगभग कंप्लीट है और वो अब रिवीजन करने के लिए तैयार हैं, वो रिवाइज कर रहे हैं सारे सिलेबस को अपने। लेकिन जो बच्चे सितंबर के बाद आए उनका तो सिलेबस ही कैसे हो पाएगा अभी, है ना, तो उनको फिर से अभी क्लासेस ज्वाइन करनी पड़ रही हैं। तो इसलिए मैं आपको ये एडवाइस दे रहा हूं कि अगर आपने रेगुलर बैच के लिए मन बनाया है, अगर आप ये चाहते हैं कि हमारा जेई और नीट में सिलेक्शन हो, तो क्रैश कोर्स ये या जो है ये कैप्सूल कोर्स के चक्कर में आप मत पड़ो। अगर आपने आ, अगर आपने ट्वेल्थ और इलेवेंथ अच्छा नहीं पढ़ा, रेगुलर बैच ज्वाइन करो, ठीक है, ईयर लॉन्ग बैच ज्वाइन करो, सिस्टमेटिक वे में होगा। हाँ, इसके साथ आप उसको कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अकेला उससे काम चलने वाला नहीं है, उससे नुकसान ही होगा। लेकिन ईयर लॉन्ग रेगुलर बैच के साथ अगर उसको ज्वाइन करते हो तो ये डबल इंजन का काम करेगा और आपका सिलेक्शन अगर ईश्वर की कृपा बनी रही तो हो सकता है कि 2021 में ही हो जाए, अदरवाइज हमारा लॉस नहीं होगा, हमारे इतने दिन की जो पढ़ाई है वो काम आएगी और हम फिर से दोगुने जोश के साथ तैयार हो जाएंगे 2022 का एग्जाम देने के लिए, ठीक है ना बच्चों। तो यही सब करिए। और ये जो ईयर लॉन्ग कोर्स हैं या जो कैप्सूल कोर्स हैं या जो आपके क्रैश कोर्स हैं, प्रैक्टिस थ्रू क्वेश्चंस हैं, ये जो कोर्सेज हैं इन सब की जानकारी आपको यहाँ पर, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और एक MANOJ NAYAK PHYSICS CONCEPT app है उसको डाउनलोड कर लीजिए, या हमारे सेंटर पर आकर के आप ये सारे इन कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, या आप डायरेक्ट मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आप नोट कर लें, nine eight two six zero eight four five eight four. I repeat, nine eight two six zero eight four five eight four. ठीक है बच्चों, तो चलिए all the best, thank you.